अल्राइट सो हे वाट्स अफ एवरीबड़ी दिस अजेशिन दे बैक इन्टु दे गेम विथ न्यू वीडियो तो दोस्तों अभी अभी अनौस्मेंट हुआ है वामी के तरफ से कि वो लॉंच करने जा रहे है अमेस्पीड जीटियस टू मिनी जीहां दोस्तों यह लॉंच होगा फ्रस्ट ऑफ डिसेंबर को चाइना में उसी के साथ साथ दोस्तों वामी के जो सीओ है वैंग उन्होंने एक टीजर वीडियो अपलोड कर दिया था वीबो के ऊपर तो वहां से भी हमें कुछ डिजाइन के स्पेक्स पता चल गए है तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि यह जो स्पेक्स डिजाइन जो है वो कैसे होने वाली है और तोड़े सा स्पेस जो है क्या है सो विदाउट वेसिंग टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड हमें clear ही समझ में आ रहा है कि smaller lighter thinner यहाँ पर आपको वर्जन देखने को मिलेगा मतलब यह जो वाच होने वाला है smaller lighter और thinner होने वाला है और teaser से हमें पता चल रहा है कि यह जो display होने वाला है हो curved display होने वाला है लेकिन अभी तक confirmation नहीं आया है कि यह AMOLED display होने वाला है casing के बात करें तो दोस्तों यहाँ पर metal की casing लग रही है लेकिन यह भी confirm नहीं है उसी के साथ साथ यहाँ पर आपको right side में एक button का option मिलने वाला है single button design यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी तो दोस्तों teaser से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर 3 color variation आने वाले है एक होगा black एक होगा green और एक होगा pink तो दोस्तों यह हो गई straps की बात लेकिन यहाँ पर straps removable है या नहीं यह confirmation अभी तक नहीं आया है तो दोस्तों teaser से आपको first look तो मिल गया और यहाँ पर watch के back side में आपको heart rate sensor clearly show हो रहा है मतलब 24 hour heart rate monitoring confirm है लेकिन अभी तक SPO2 sensor है या नहीं वो अभी confirm नहीं है यहाँ पर दोस्तों यह शायद से 5 atmospheric level तक water resistant रहेगा लेकिन यहाँ पर confirmation नहीं आया है यह confirmation हमें जल्दी ही पता चल जाएंगे तो दोस्तों इसमें SPO2 sensor होने वाला है या नहीं sports modes कौन से कौन से होने वाले है उसे के साथ साथ कौन से health features added होने वाले है इसका confirmation इस week में तो confirm आपको मिल जाएगा तो दोस्तों यह हो गए specification जो design यहाँ पर leak हुआ था tease हुआ था उसके तहत और यहाँ पर दोस्तों FCC के उपर जब certified हो गया था तब हमें पता चला था यहाँ पर 220 mAh के battery आपको मिलने वाले है जो कि आपको last होगी 5 to 7 days तक वो आपको last होगी उसी के साथ साथ आपको Bluetooth 5.0 का support मिलने वाला है तो बस दोस्तों यह सारे specs जो है वो बाहर निकल के आए अब भी बहुत सारे specs आना बाग है तो बस दोस्तों यहीत आज के वीडियो में I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो like करो चैनल पर नहे हो तो subscribe करो till then bye bye this is the suggestion day over and out